हेलो फ्रेंड यह देखिए हम तक्या का खोल बनाने चल रहे हैं तक्या का मतलब वह उपर वाला कबर जो है देखिए हम इसको इधर से लिए हैं लगभग 15 प्राया को साथ 16 इंचा इधर से और बाखी इसकी लंबाई देख लीजिए इसकी लंबाई है तीस इधर वह जालीश चालिस और जोला जाके होगा चपपन इसकी लंबाई चपपन है और चवडाई जो है साले सब्सक्राइब इसको इस तरह से देखिए किनारी के किनारी जो किनारी निकलने वारा कपड़ इसको हम सिल लिए हैं दोनों साइड से सिल लिए दोनों तरब को इधर से भी उधर से भी बाकि बगल बगल छोड़ दीए इसको हम इस तरह से अब ले आएंगे इधर इतना बढ़ा कर ऊपर ऐसे रख लीजिए बराबर करके अब इसके बाद देखिए इधर जो कपड़ा बाहर हम निकाले है लगभग इसका है ओव घवेए जफा छे इंग नहीं ही छे इंग है कपड़ा हम बाहर निकाल के रखे उसे बाद इसको उल्टा करके रखिए है इसको अब यहाँ फ़र पकड़े करें लाके यहां है यहींच के अंदर यहां तक लाना है यह देख लिजिए यहां पर आ रहा है यहां तक हमको इसको लाना है इसे पुरा बराबर दोनों साइड एखिए दोनों साइड बराबर करना है इस तरह से डेर हिंज Вас धर हिं चफ़ा अंदर लाकर लानेके बाद अब हमको इसकी लंबाइय मतलब पूरा सिलाएज है इस यहां से यहां तक नीचे तक सिछला List देनी है । चलो को पूर साइट आ पो कि दाइं चला लेंए है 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 जा इन पर इसकूर है अब इसको हमें ऐसे उठाना है अब इसको सिध्धा कर लेना है इस तरह से यह जो कोना वाला कपड़ा है यहाँ पर लाकर ऐसे सिध्धा कर लीजिए इस तरह से दोनों कोना निकल गया है इसको जटक रहे है कोना नहीं निकल रहा है तो सुई की साहता से आम निकाल सकते हैं देखिए इस तरह से कितना बढ़िया कोना निकल गया कि अधिये इस तरह किनारे वी जला लें है कि अधिये दोह करा दिखा लाना है किनारे किनारे इस तरह किनारे पका करने के लिए ताहिए मार्णों को जाएगी कि अधिये एक इंचि इसके अंदर से शिलाए एक शिलाए और लागे रहा है कि अधिया है कोने पर लाकर इस तरह से मॉर्दे नहाए सुई अंदर करने के बाद अब इसको पुदारे शिलाए लाए लाए कि अधिये इस तरफ भी सुई अंदर करने के बाद अधिया अधिया यह देखिए रेडिमेट तकिया की तरह तयार हो गया है फिलो कवर अधम रेडिमेट पिलो कवर रेडिमेट अधिया का अधिया इस तरह से हैं इस तरह आप प्रिंट भी कर सकते हैं बहुत अच्छा लगता है यह तो प्लेन कपड़ा है तक ओके ठैंक्यू वावाई हमारा चैनल सबस्क्राइब और स्मयार कर दिजिएगा और दिजिएगा और लिग्त झाल झाल